औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं रिव्यू एक्सरसाइज चैप्टर नंबर वन का, ठीक है। अब फर्स्ट ऑफ़ ऑल हम ऑब्जेक्टिव करते हैं। ऑब्जेक्टिव में जिसको टिक का निशान चाहिए, जो आंसर जस्ट चेक करना चाह रहा है, तो हम फर्स्ट उसके लिए बता देते हैं। जो वन mcq है उसका आंसर क्या है, बी है। नंबर टू mcq का आंसर क्या है, सी है। थ्री का क्या है, ए है। फोर का क्या है, सी ऑप्शन है। फाइव का क्या है, डी ऑप्शन है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये ऑप्शन देखते जाएं, फिर हम नेक्स्ट वन बाई वन करेंगे। सिक्स का क्या है, ए है। सेवन का क्या है, ए है। एट का क्या है, सी ऑप्शन है। नाइन का क्या है, डी ऑप्शन है। टेन का क्या है आपके पास, ए ऑप्शन है। अलेवन का क्या है, ए ऑप्शन है। ट्वेल्व का क्या है, बी ऑप्शन है। थर्टीन का क्या है, ए ऑप्शन है। फोर्टीन का क्या है, बी ऑप्शन है। फिफ्टीन का क्या है, बी ऑप्शन है। सिक्सटीन का क्या है, ए ऑप्शन है। सेवनटीन का क्या है, ए ऑप्शन है। एटीन का क्या है, ए ऑप्शन है। नाइनटीन का क्या है, ए ऑप्शन है। ट्वेंटी का क्या है, बी ऑप्शन है। ट्वेंटी वन का क्या है आपके पास, बी ऑप्शन है, आइडेंटिटी लिखा हुआ है। अच्छा जी, और ट्वेंटी टू का क्या है, ए ऑप्शन है। ट्वेंटी थ्री का क्या है, ट्वेंटी थ्री का आपके पास सी ऑप्शन है। ट्वेंटी फोर का ए ऑप्शन, ट्वेंटी फाइव का भी ए ऑप्शन, ट्वेंटी सिक्स का बी ऑप्शन, ठीक है। ये आपने पहले से पढ़े हुए हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको नहीं आते तो मैं आपको रिवाइज़ भी करवा देता हूँ अभी। ट्वेंटी सेवन का क्या है, सी ऑप्शन है। ट्वेंटी एट का क्या है, ए ऑप्शन है। ट्वेंटी नाइन का क्या है, ए ऑप्शन है। थर्टी का क्या है, बी ऑप्शन है। थर्टी वन का क्या है, ए ऑप्शन है। अब हम इसको वन बाई वन इसको करते हैं। अब यहाँ पे देखें वो फर्स्ट mcq में कह रहा है द ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, ये मैट्रिक्स दिया हुआ है, इसका ऑर्डर हमने बताना है, ठीक है। इसमें रो देखें और कॉलम की तादाद देखें। रो कितनी है, वन है, कॉलम क्या है, टू है। वन बाय टू इसका क्या है, ऑर्डर है। अब इसको हम देखें तो आपके पास क्या है, डायगोनल में क्या दिया हुआ है, ज़ीरो नहीं है डायगोनल में, ठीक है। अंडर रूट टू हो गया, under root one just one हो गया, ठीक है, अंडर रूट थ्री हो गया, फोर हो गया, कुछ भी इसमें हो सकता है ज़ीरो के अलावा कोई भी नंबर, तो उसको हम क्या कहते हैं, स्केलर मैट्रिक्स कहते हैं, ठीक है। यूनिट मैट्रिक्स तब हम कहते हैं जब यहाँ पे वन वन होता, उसको हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स या यूनिट मैट्रिक्स कहते हैं। अब यहाँ पे वन के अलावा कोई भी नंबर होगा तो उसको हम क्या कहेंगे, स्केलर मैट्रिक्स कहेंगे। Which is the order of a square matrix. Square matrix का ऑर्डर क्या होता है, स्क्वायर मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या होता है, जिसमें रोज़ और कॉलम की तादाद क्या हो, इक्वल हो। अब इसमें देखें टू बाय टू क्या है, इसमें रोज़ और कॉलम की तादाद इक्वल आ रही है, ठीक है। Which is the order of rectangular matrix, उसमें क्या होता है, रोज़ और कॉलम की तादाद फर्स्ट मैट्रिक्स के रो और दूसरे कॉलम की क्या, कॉलम की तादाद दूसरे मैट्रिक्स के कॉलम की तादाद बराबर ना हो। अब यहाँ पे देखें ऑर्डर जिसमें इक्वल नहीं है, टू बाई टू इक्वल है, फोर बाई फोर इक्वल है, थ्री बाई थ्री इक्वल है, टू बाई वन ये क्या है, इक्वल नहीं है, इस वजह से इसका ऑप्शन सी है रेक्टेंगुलर के लिए।
Order of transpose of two one zero one three two. अब यहाँ पे इसका जब हम ट्रांसपोज निकालते हैं, जब आप इसका ट्रांसपोज निकालेंगे उसमें क्या होगा, आपके पास आ जाएंगी थ्री रोज़ आ जाएंगी, ठीक है, कॉलम टू आ जाएंगे, कॉलम वन आ जाएगा, तो आपके पास क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन आपके पास इसका करेक्ट होगा, ठीक है। अच्छा, अभी ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इसमें क्या कह रहा है वो, adjoint of one two zero minus one. अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, ये जो है इसके हमने क्या करवाना है, साइन चेंज करवाना है, ये माइनस टू हो जाएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों जो है इनको हमने क्या करवाना है, रिप्लेस करवा देना है। ये माइनस वन इसकी जगह आ गया, ठीक है, वन इसकी जगह यहाँ पे आ गया, ठीक है, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। दूसरे आप चेक करें तो इस तरह के ऑप्शन नहीं है। अब क्वेश्चन नंबर सेवन में वो कह रहा है if two six three x equal to zero then x is equal to, ठीक है। अब ये डिटर्मिनेंट फॉर्म में लिखा हुआ है, आप इसको क्या कर सकते हैं, x multiplied by two minus three multiplied by six, two x is equal to क्या हो जाएगा, एटीन हो जाएगा, एक्स इज इक्वल टू क्या आएगा, नाइन आ जाएगा। Product of x y two minus one, अब आप मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, x multiplied by two minus y multiplied by plus y multiplied by minus one, तो ये टू एक्स माइनस वाई आपके पास आंसर बनेगा। इफ एक्स प्लस ये मैट्रिक्स ये मैट्रिक्स, ठीक है। अब हमने क्या करना है, एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो एक्स इज इक्वल टू ये वाला सारा मैट्रिक्स उठा के यहाँ पे क्या करवा देंगे, माइनस करवा देंगे, तो आपके पास आंसर क्या आएगा, डी ऑप्शन आएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन जो है इसमें वो पूछ रहा है the idea of a matrix was given by, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट है, आर्थर केले। क्वेश्चन नंबर अलेवन है, इसमें वो पूछ रहा है the matrix M is equal to two minus one seven is a matrix. अब इसमें देखें एक ही रो है, ठीक है, इसको हम क्या कहेंगे, रो मैट्रिक्स। अगर यहाँ पे क्या होता, आपके पास एक कॉलम होता, तब हम क्या कहते हैं इसको कॉलम मैट्रिक्स कह सकते थे। स्क्वायर मैट्रिक्स क्या होते हैं, अगर उसमें ऑर्डर की ऑर्डर जो है या रोज जो कॉलम इक्वल होते हैं तो उसको हम स्क्वायर मैट्रिक्स कहते हैं, ठीक है। नल मैट्रिक्स क्या होता है, जब उसके अंदर सारे जीरोज हों, ठीक है, उसको हम नल मैट्रिक्स कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है the matrix N is equal to two zero one is a. अब यहाँ पे देखें ये सारे कॉलम है, एक ही कॉलम है, इसको हम क्या कह सकते हैं, column matrix. The matrix A is equal to, ये एक मैट्रिक्स दिया हुआ है, इज आ मैट्रिक्स। अब यहाँ पे ये इसको आप इसका ऑर्डर चेक करें, इसका ऑर्डर क्या बन रहा है, वन टू थ्री, थ्री रोज हैं, टू कॉलम्स हैं, थ्री बाय टू इसका क्या बन रहा है, ऑर्डर बन रहा है। तो अब हम देखें तो ये इक्वल नहीं है, थ्री बाय टू इक्वल नहीं है। अगर ये टू बाय टू होता तब ये स्क्वायर होता, ठीक हो गया। तो इस वजह से ये क्या है, रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स है, जिसमें रोज़ की तादाद कॉलम की तादाद के इक्वल नहीं होती। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है, the matrix B is equal to, ये सारा मैट्रिक्स दिया हुआ है, इज आ मैट्रिक्स। अब इसमें जब हम इसका ऑर्डर निकल निकालते हैं, ये one two three, three rows बाय थ्री बाय क्या हो जाएगा, ये कॉलम की तादाद भी तीन है, थ्री बाय थ्री इसका क्या बन रहा है, ऑर्डर बन रहा है। अब जब ऑर्डर में तादाद इक्वल आ रही है, three by three, two by two, four by four, इस तरह आ रही है, तो इसको हम क्या कहते हैं, स्केयर मैट्रिक्स कहते हैं। If A is a matrix then its transpose is denoted by, ठीक है, ट्रांसपोज को डिनोट किस वजह, किससे कराते हैं, ए की power T. If A is equal to one minus two three four then minus A is equal to, अब अंदर माइनस मल्टीप्लाई करवा दें, आपके पास सिंपल ये ए ऑप्शन बनेगा। अब हमारे पास है question number seventeen, a square matrix is symmetric if, symmetric की क्या होती है condition, A transpose if is equal to A then it is called symmetric, symmetric matrix. अगर आपके पास स्क्यू सिमेट्रिक आ, आ जाता है तो वहाँ पे क्या होगा, a square matrix is skew symmetric matrix if A transpose is equal to minus A, ये कंडीशन है, ये फार्मूला है इसके लिए, ये भी ऑप्शन ए करेक्ट है। The matrix C is equal to, ये सारा उसने मैट्रिक्स दिया हुआ है। अब यहाँ पे देखें अगर डायगोनल में ये क्या बन रहा है इसका, ये सारा डायगोनल बन रहा है, अगर डायगोनल में कोई एक नंबर भी ज़ीरो ना हो, ठीक है, तो उसको हम क्या कहेंगे, डायगोनल मैट्रिक्स कह सकते हैं। अगर ये सारे नंबर ज़ीरो ना होते तब हम क्या कहते हैं, ये स्केलर मैट्रिक्स है, ठीक है। अब हमारे पास दो नंबर क्या हैं, नॉन ज़ीरोज़ हैं, एक नंबर ज़ीरो है, तब हम इसको डायगोनल मैट्रिक्स कह सकते हैं, ठीक है। अगर ये सारे डायगोनल में वन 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 आ रहा होता तब हम इसको आइडेंटिटी मैट्रिक्स कह सकते थे। अगर ये दोनों ये भी ज़ीरोज़ हो जाते, ये सारे ज़ीरोज़ होते, इसको हम क्या कहते, ज़ीरो मैट्रिक्स या नल मैट्रिक्स कह सकते थे। The matrix A is equal to, अब ये देखें यहाँ पे ये टू है, टू है, टू है, ये क्या आ रहा है आपके पास, स्केलर मैट्रिक्स, क्योंकि इसके डायगोनल नॉन जीरोज़ हैं, ये सारे डायगोनल नॉन जीरोज़ हैं, ठीक है, इसको हम स्केलर मैट्रिक्स कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, the matrix A is equal to, अब यहाँ पे देखिए ये सारा वन वन आ रहा है, जिस तरह मैंने पहले बताया है कि ये क्या होगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या है, the scalar matrix and identity matrix are diagonal matrix. ये डायगोनल मैट्रिक्स की क्या है, टाइप्स हैं, स्केलर मैट्रिक्स होगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो गया, ठीक है। Every diagonal matrix is not a, ठीक है, अब हर डायगोनल मैट्रिक्स क्या है, या तो वो स्केलर हो सकता है या वो आइडेंटिटी हो सकता है, ठीक है। If A B are two matrices and A transpose B transpose are their respective transpose, then ये हमारे पास फार्मूला होता है ए बी होल का transpose is equal to B transpose A transpose, ये आपके पास ऑप्शन ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, if A is equal to A B C D then its determinant of A is, अब डिटर्मिनेंट किस तरह होता है, ये डायगोनल एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई करवाएं ए डी हो जाएगा, दरमियान में माइनस लगाएं, ये एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई करवाएं A D minus B C आ जाएगा इस तरह। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, a square matrix A is called singular, ये आपने कंडीशन पढ़ी हुई है, अगर सिंगुलर होगा तो ए का डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो होगा, अगर नॉन सिंगुलर होगा तो ए का determinant is not equal to zero होगा, जिस तरह ट्वेंटी सेवन में उसने पूछा है, ठीक है। ट्वेंटी एट में क्या है, inverse of identity matrix is, ठीक है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स का इनवर्स क्या होगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स ही होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, A A inverse is equal to A inverse A, ठीक हो गया। अब यहाँ पे अगर हम देखें ए ए इनवर्स से कैंसिल आउट या ए इनवर्स ए से कैंसिल आउट, तो आपके पास आंसर क्या आता है, आई आता है। ए, इस तरह आई आता है। अब ये आई को हम क्या कह सकते हैं, आइडेंटिटी मैट्रिक्स कह सकते हैं। A B whole inverse is equal to क्या आएगा, B inverse, first B inverse आएगा, then A inverse, B inverse A inverse. ये इसका फार्मूला है और आपने क्वेश्चन में प्रूफ भी इसका किया हुआ है। Additive, additive inverse of one minus two zero minus one is, ठीक है। अब इसका एडिटिव इनवर्स फाइंड आउट कराएं, मतलब क्या, अंदर इसके माइनस मल्टीप्लाई करवा दें, आपके पास आंसर, अ, पार्ट ए बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके जो क्वेश्चंस हैं आगे वो मैं अपलोड कर दूंगा। अगर आपको समझ नहीं आई तो आप, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह की जो वीडियोज़ हैं आप तक बर वक्त पहुँच सकें। अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।